Hello, friends, How are you? च्छा कर वें आज काल आप सब? कुछ नया creativity obviously करी रहा होंगे तो आज क्रियेटिविटी में क्या है next? आज की ग्रियेटिविटी में है decorating item तो उसके लिए हमें चाहिए क्या होगा देखिए उसके लिए हमें चाहिए होगा यह ऐसे काटूं तो इसको मुझे दो सवक्वल्स में काट में हैं डियामेटर होंगे 16 cm तो ऐसे दो काटूं देखिए ऐसे मेंने काट रखें और रहेड़ी तो इसका अभी क्या करणा है कि हमें इसको इक्वल मतलब सेग्मेंट में डिवाइट करने हैं ताकि मैं पेपर रोस इसली उसमें पेस्ट कर सको 16th सेग्मेंट बना लेना है तो उससे पहले हमें और एक चीज़ करनी है हमें पेपर रोस बनाने तो पेपर रोल हम बनाएंगे किसे न्यूस्पेपर या फिर आपके पस कोई भी पुरानी होजबूख हो जो आप न्यूस करना चाहते हैं या कु इसे स्टार्ट करोंगे बिल्कुल रोल करना ऐसे रोल करते करते मैं इसको पूरा एक अच्छा सा पेपर थिन रोल बना दूँगी ठीक्या तो इससे क्या होता है इसका स्टक्चर स्ट्रांग उरता है पेपर का तो हमें से फिर किसी भी चीज के लिए यूस कर सकते हैं तो यह बिल्कुल अच्छे से रोल हो जाएगा आप ऐसी कोई भी लिड या फिर कुछ भी पत्ली चीज जैसे और इस चीज है यह ब्रश पेंट ब्रस आपके पस पत्ली हो तो ऐसी आप यूस कर सकते हैं फिर यह बन गया फिर लास्ट में आप इसे लगा लीजिए ग्लू तो ऐसे हमारे पास हमें बनाने है कि मैंने और डिच बना रखांगे हैं तो अब यह हमारा हो गया है त्यार और इसमने हमने इन और पॉयंटी मार्ग कर लिए हैं totally हमारे 16 पॉइंट्स बने हैं तो अभी एक सरकल हमें यूज नहीं करना बाद में यूज करना है तो फिलाल हमें ये यूज करना है तो अब करना यह है कि ये सारे डॉट्स में मुझे ये पेपर रूल स्टिक करने हैं बिल्कुल ऐसे अभी आप बिल्क पारे रे विवरे झाले जालेश करना है तो अब करना है तो यूज करना है तो यूज करना है तो दो आप झाल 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 पेस्ट हो जाए ठीक है तो यह हो चुका है ड्राइ अभी मुझे क्या करना है मुझे इसकी जो हाइट है जहां से मुझे इसको तर्न करना है तो मुझे इसकी हाइट चीए 8.5 तो मैं चारो तरफ जितने भी मैंने पेपर रोल्स लगाए हैं वो सब को मार्क कर दूंगी 8.5 ठीक है चारो तरफ तो इसका अमें और एक चीज़ करना है कि ऐसा एक सर्कल काटना है बिल्कुल इसके हाफ के डायमेटर के लेंप ठीक है यह 8 था तो यह मैंने 4 के डायमेटर पे काटा है फिर हमें क्या करना है इसको बराबर एक एक इस पेस्ट करना है ऐसे तो मैं आपको पेस्ट करके बता रहे हूं है कि बिल्कुल ऐसे हमें से पेस्ट करेंगे ताकि हमारा हर स्टिक यहां पर बराबर आके ऐसे फिट हो जाए ठीक है तो यह पिंजरा हो गया रेडी मैंने सब कुछ इसकी ऊपर चिपका दिया नीचे के तरफ से तो यह बिल्कुल बराबर देखिए आप सेफ में आ चुका है तो नेक्स्ट अब हमें करना क्या है कि हमें और ऐसे पेपर रोल्स बना के फिर हमें इसको हमें उसको क्या करना है कि चारो तरफ बीड बनानी है तो मैं आपको दिखाती हूँ पेपर रोल बना के तो ऐसे सारे रोल्स बनाने है चार मुझे उसका लेयर बनाना है बेस लेयर इसलिए मैंने चार पेपर रोल लिया और य और भी ऐसे बहुत सारे बनाना है हमको तो मैं आपको दिखाती हूँ पहले हम इसको एक प्रॉपर लेंथ में कट कर लेते ताकि ये प्रॉपर साइज आए अब हम इसको स्टार्ट करेंगे पहला लेयर हम लगाएंगे फस्त तीन को इसको पहले हम दो को ऐसे लगाएंगे फिर हम बाकी इसको ऊपर रहना देजिए ठीक है इसको ऊपर एक ऊपर एक नीचे रहेगा फिर बाकी अब फिर थर्ड लैन मुझे इसको ऐसे लगाना है तो मैं इन दोनों पर ब्लू लगा देती हूँ तो आपको समझ में आ गई होगी कि हमें अल्टरनेट इसकी बुनाई करनी है ताकि हमें ऐसे स्टक्चर मिले ठीक है जैसे मैंने अभी यह दोनों पर लगाया फिर मुझे यह दोनों पर ग्लू लगानी है मतलब इसके अंडर आ जाएगी यह तो मुझे फिर यहां पर लगाना है थोड़ा सा और यहां पर लगाना है और आपको यह दिखाती है तो मैंने यह बीड कर लिया है यह पूरा इसका लेंथ का है यह फ्रेम का ताकि यह पूरा इसको कवर करें अच्छे से ऐसे तो अब क्या करना है कि यह जो रिमेनिंग पार्ट से इसके हम इसको पूरा अच्छे से काट लेंगे काट के फिर हम उसको चारो तरफ उसके फ्रेम के ना पेश्ट कर देंगे ठीक है कि यह ऐसे हम इसको काट रहे हैं पूरा ताकि अच्छा लगे जब हम इसको फ्रेम को चारो तरफ पेस्ट कर लेते हैं तो यह मैं पूरा काट लेती हूं तब तक तो अब इसको मैं चारो तरफ पेस्ट कर दूँगी तो पहले हम ग्लु की एक लेयर लगा देते हैं चारो तरफ याद रखिएगा कि जब इसको आप लगा रहे हूंगे ना तो एक साथ लगा लीजिये क्योंकि आप एक तरफ लगा के दूसरे तरफ करेंगे तो ग्लु सुग कर दूंगी तेचे ऐसे टाइट ली और इसको सपोर्ट के लिए हम थ्लीप लगा लिए इसको ऐसे ताकि यह थोड़ा सा ड्राइब हो जाए और ऐसे टाइट रहेगा तो तब तक यह सूच जाएगा तो फ्रेंस यह फुरा ड्राइब हो गया था हमने इसे अच्छे से बनाने लंबे वाले ताकि हम इसको बॉडर लाइन दे तो मैं अभी इसको यहाँ पेस्ट करके बताती हूं यह सारे एरिया में उनको इसको दिए-दिए से पेस्ट करना है तो यह मैंने लगा दिया है मैंने बताया था कि ऐसे वाला आपको लगाना है पेपर रोल बनाके त दोनों ही पेश्ट कर लिया है ताकि एक नम मतलब मजबूत हो जाए और ऐसे वाले वायर से आप देख सकते यह वाला वायल बहुत को सिउ факो लोता है कि एसे वाले वायर से मैंने इसका हुज convention बनाया है यह स्टैप का तो यही। दाल दें ऊह तो इसे को फिक्स करके तो यह विल्कुल रटी और हो जाएगा तो इसको फिक्स कर सकते हैं है तो इसको ऐसको करके इसमें fit करदेना है तो यह प्रोपर ऐसे आगई और हां पर जो इसका एकसेट पार्ट आपको दिख रहा होगा तो यह एकसेट पार्ट को दोनों तरफ आपको ऐसे कड़ देना आपकी Secure हो जाए अंदर डुबारा निकलेना तो यह हो गया है सेक्योड अभी निकलेगा नहीं तो बिल्कुल अच्छा से यह अभर हैं होने के तयार है मजबूथ है तो अब हम पोर कर देंगे हम इसको पुरा ब्लैक पेंट करेंगे इसे डिपार करेंगे तो मेहां तो इसलिए paint यूज किया है यह ज़्यादा महेंगा नहीं है यह I think 30 हाँ 27 रुपीज का है तो यह easily affordable है तो अब हम इसको paint करना start करते हैं अच्छे से इसका color texture बहुत प्यारा लगेगा हम पूरे पिंजरे को black में paint करेंगे पहले तो मैं आपको बताती हूं कि यह पूरा पिंजरा बहुत प्यारा लगेगा black paint करने के बाद फिर हम इसमें जो भी remaining decoration या जो भी होगा न वो सब हम इसमें आराम से कर सकते हैं तो अभी इसको ऐसे ही आप पूरी तरह ना अंदर बहार हर जगा उपर हर तरफ आप इसको अराम से black color का paint करके ड्राइ कर लीजिए तो यह पूरा हो जाएगा आपका ready और strong तो यह paint होके पूरा dry हो चुका है और यहां पर मैंने इसको tape लगा दिया है silver का तो अभी हम start करते इसका decoration तो उसके लिए क्या ना मेरे पास कुछ पुराने flower wash में कुछ flower पड़े थे जो की मुझे आप चाहिए नहीं तो मैंने सोचा कि यह तो रोज से फेके क्यों इसी में decorate करते तो अभी इसको decorate करना चाट करते ओके क्या क्या है झाल झाल फाइनली हमारा ये पिंजरा हो गया है बिलकुल तयार बहुत ब्यूटिफुल लग रहा है अब आप इसको कहीं पे भी सोप इस की तरह कोने में रख सकते हैं या फिर आप इसे हैंग कर सकते हैं वह आपकी विश है बट अब ये हो चुका है तयार तो प्लीज डोंट फोगेट तो सब्सक्राइब और सेव माई वीडियो बिकॉस उससे क्या होगा कि न मुझे और मोटिवेशन मिलेगा कि मैं अच्छे अच्छे वीडियो बनाओ और अच्छे अच्छे तरह से आपको दिखाओं कि क्या-क्या नए-ने चीज बना सकते हैं ठीक है